हरे कृष्णा सभी बच्चों को सो स्ट्रुएंट रमेश पोख्रियाल जी ने ट्वीटर पे कुछ दिर पहले एक ट्वीट किया जल्दी से दिश लेते हैं कि इस ट्वीट में क्या बोल रहे हैं ये रिलीज दर अल्टरनेटिव अकाडमी कलेंडर फर क्लास 11th and क्लास 12th डेवलब बाई NCRT तोड़े यहाँ पे NCRT ने अपने ओफिशल वेबसाइड पे अल्टरनेटिव अकाडमी कलेंडर को रिलीज किया है मैं आपको बता देता हूँ कि ये अल्टरनेटिव अकाडमी कलेंडर है जब तक इडिया टूल्स टू एजुकेट स्टुडेंट वाइल ये अर एट होम जब तक आप घर पे हो तब तक टीचर्स को जो अकाडमी कलेंडर वो इंस्टर्ट कर रहा है कि कैसे आपको यहाँ पे उन बच्चों के साथ कनेक्टिविटी करनी है और कैसे आप उनके स्टेडी को फुर्स करेंगे तो यहाँ पे हम डायक्ट इस अकाडमी कलेंडर पर देखते हैं कि कैमेस्ट्री से लेलेटेड्ट क्लास eleven. क्लास twelf के बारे में उस अकाडमी कलेंडर में क्या बोला गया है यहां पर हमारे पास यह academic calendar आ गया आप ध्यान देना कि alternative academic calendar यह हमारे पास alternative कोई final academic calendar नहीं है और मुझे ऐसा यहां पर यह लग रहा है कि यह academic calendar lockdown होते ही NCRT ने बराना start कर दिया था और जब अब जा कि complete हुआ है तो इन्होंने यह publish किया है बहुत सारी चीज़ यहां 12 का आपको मिल जाएगा तो मैं आपको यह PDF description box में डाल दूँगा अब diet वहां से भी देख सकते हो तो यहां पर chemistry class 12 week 1 week 1 में बच्चों यहां पर आपको बोला गया है solid state आपको solid state यहां पर instruct किया गया है कि आप यहां पर करिए मेरे recording यहां पर जो यह CBSC है वो solid state को हटा सकती है अभी तक उन्होंने इस बारे में कुछ बोला नहीं है अब यहां पर यह तो न्यूज आ रही है कि स्लेबस में reduction होगा कौन से chapter हो सकते हैं अभी तक CBSC ने वो confirm नहीं किया तो यह solid state है वो भी reduction के radar में आ रहा है यह chapter भी हट सकता है तो मेरी अगर आप मानो तो अभी यह chapter भी start मत करिए आप chapter 2, chapter 3, chapter 4, solution, electrochemistry, chemical, kinetics अब यह सारे chapter भी start कर सकते हैं बट यहां पर में देख लेते हैं कि क्या क्या बोल रहा है तो पहला आपको जो week है आपको यहां पर start करना है amorphous and crystalline solid वो कि students next देखते हैं पर हमारे पास जो second week में आपको start करना है second week में आपको start करना है वो chapter number 1 का ही है unit cell and crystal lattice number of atom in unit cell third आपका इसी में हमारे पास है crystal lattice and unit cell और fourth topic के पास है number of atom in unit cell third week में student आपको start करना है यहां पर packing and closed pack structure packing efficiency, hexagonal close packed structure, close packed structure in three dimension and आपका आगया packing efficiency in crystal lattice so student यहां पर YouTube की जो सारी videos लिंक में यहां पर है fourth week में आपको student यहां पर पढ़ना है defect and imperfection and साथ में ही a brief on semiconductor तो यह तो आपका हो गया चार वीक का चार वीक प्ला प्लान एक मंद का पूरा प्लान की आपको solid state कैसे पढ़ना है student यहां पर जो आप राइट में देख पा रहे हो यहां पर यह follow up activity है यहां पर activities के बारे बताये गया है इस PDF का जो link है मैं description box में डाल दूँँगा आप उहां से download करके आप complete यहां पर इसकी information ले सकते हो बट मेरे recording यहां पर आपको अभी solid state start नहीं करना चाहिए आप start करिये solution chapter में से तब तक official notification CBSC की आ जाएगी official academic calendar CBSC का आ जाएगा मैं आपको यह confirm कर देता हूँ कि NCIT content बनाता है और CBSC syllabus बनाता है कि क्या पढ़ाना है NCIT बताता है कि कैसे पढ़ाना है और CBSC क्या पढ़ाना है तो अभी तक CBSC का official calendar नहीं आया है academic calendar नहीं आया है तो अभी आप relax हरिए chapter में 2 से आप start करिए next यहां पर देखते है chemistry class 11 के लिए क्या करना है तो यहां पर आप देख पाओगे screen पर देख सकते हो तो chemistry class 11 में जो first week में आपको start करना है वो है some basic concept chemistry यह topic आपके पास chapter number 1 जो है वो week 1 और week 2 में आपको complete करना है week 3 और week 4 के लिए आपके पास chapter number 2 है structure of atom so student class 11 के chemistry में आपको चार week में दो chapter complete करने है पहला आपका some basic concept chemistry complete आपको करना है वहाँ पर structure of atom content यहां पर आपके पास क्या क्या discuss करना है वो देख लेते हैं some atomic particle atomic model development of leading to a bohor atomic model of atom bohor atom for hydrogen atom quantum mechanical model of atom तो आपको यह सारी चीज़ यहां पर complete करनी है इसमें हमारे पास क्या discriminative proton यह बहुत सारी चीज़े अब इस PDF करें complete information यहां से ले सकते हो तो अगर मैं overall बात करूं तो chemistry class 12 में यहां पर बोला गया है आप start करिए क्या तो chapter number 1 बट मैं आपको यहां पर recommend करता हूं कि आप chapter number 2 से start करें chapter 1 को हटाया जा सकता है तो students मेरे recording जो इन्होंने अभी यह alternative academic calendar निकाला है यह दो महिने पहले आना चाहिए यह calendar दो महिने लेट है क्योंकि यह बता रहा है कि आपको घर में भी कैसे पढ़ना है और जुलाई 15 से आपके school खुलने ही वाले है ऐसी news आ रही है तो आप यहां पर follow कर सकते हैं इस calendar में आपके पास physics को कैसे start करना है biology और mathematics आपको पहले क्या क्या पढ़ना है सारी complete detail है कौन सी activities आपको उस chapter में करनी है chapter कैसे आपको हमें complete करना है बहुत सारी strategy है तो आप इस PDF को description box से download कर सकते हैं और अपने पढ़ाई को start कर सकते हैं तो student अगर मैं आपको यहां पर एक overall overview दूँ तो यहां पर इन्हों ने इस academic calendar में कुछ भी date यहां पर finalize नहीं की कि आपको इसको कशे start करना है यहां पर इन्हों नपस इतना बोल दिया कि जब तक आप घर में हो तो आप ऐसे यहां पर start कर सकते हो इस academic calendar में physics, chemistry, biology, mathematics कैसे आप start करोगे सारी चीज़े यहां पर है with activities की teacher को कौन सी activities करवानी है बच्चों से घर में वो सारी चीज़े है तो आप इस PDF को description box से download कर सकते हो और अपने पढ़ाई start कर सकते हो सो स्टूंट अगर आपको यह video beneficial लगी आपको इस video से थोड़ा भी help हुआ तो आपको पता है क्या करना है like करिए share करिए इस video को और तब तक के लिए हरे कृष्णा